गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम हिंदू भारतीय इस्लामी संस्कृति के बारे में अध्ययन करेंगे, विशेषकर इसमें भाषा और साहित्य के दृष्टि से। Hindu Islami संस्कृति शब्द मिश्रित या समन्वित संस्कृति विकास का सूचक है, जो मध्यकालीन भारत और इस्लामी जगत की सांस्कृतिक परंपराओं के संपर्क, अन्योन्याश्रित संबंधों तथा सम्मिलन के फलस्वरूप विकसित हुई थी। यह संबंध अरब के उन व्यापारियों के माध्यम से स्थापित हुए थे जो भारत के विदेशी व्यापार के प्रमुख स्रोत थे। हिंदू धर्म तथा इस्लाम की सांस्कृतिक परंपराओं के समेकन से मिश्रित या Hindu Islami संस्कृति का जन्म हुआ। मध्यकालीन हिंदू तथा मुस्लिम संतों ने दो संप्रदायों के बीच भाईचारा बनाए रखने के अपने प्रयासों द्वारा सांस्कृतिक विकास में अत्यधिक योगदान दिया। विद्वता एवं साहित्य के क्षेत्र में भी दोनों संप्रदाय एक दूसरे से प्रभावित हुए। मुस्लिम विद्वानों ने हिंदू दर्शन और विज्ञान जैसे योग शास्त्र तथा वेदांत, चिकित्सा शास्त्र तथा ज्योतिष का अध्ययन किया तो हिंदुओं ने उनसे भूगोल, अंकगणित तथा रसायन शास्त्र जैसे विषयों का अध्ययन किया। पारस्परिक भाषा विषयक आदान प्रदान हिंदी के विकास में परिलक्षित हुआ, जिसके आधार पर उन्नत अंततः उर्दू का जन्म हुआ। अमीर खुसरो ने दिल्ली को हजरत दिल्ली यानी पवित्र दिल्ली तथा दूसरा स्वर्ग और न्याय का एक महान केंद्र कहते हुए अभिवादन किया। समकालीन इतिहासकारों के अनुसार हिंदू राजकीय सेवाओं में सेवारत सेवारत थे और महत्वपूर्ण पदों पर थे। सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने श्रीराज नामक हिंदू को अपना वजीर नियुक्त किया था। भाषा और साहित्य की दृष्टि से दिल्ली सल्तनत का काल जो है साहित्यिक दृष्टि से मध्यम था। इस समय फारसी और संस्कृत भाषा के अतिरिक्त हिंदी, उर्दू और प्राय सभी प्रांतीय भाषाओं में ग्रंथ लिखे गए। प्रांतीय भाषाओं के विकास में भक्ति मार्ग के संतों का अत्यधिक योगदान है। संस्कृत साहित्य के अंतर्गत संस्कृत साहित्य को हिंदू शासकों, मुख्यतः विजयनगर, वारंगल और गुजरात के शासकों से संरक्षण प्राप्त हुआ। संस्कृत इस काल में उच्च वर्ग की भाषा रही। धार्मिक एवं धर्मनिरपेक्ष रचनाओं का सृजन बड़ी मात्रा में हुआ। इस युग के संस्कृत ग्रंथों में मौलिकता का अभाव था। अधिकांश पुस्तकें प्राचीन ग्रंथों की पुनरावृत्ति, टीकाएँ अथवा प्राचीन भाषाओं का आधार लेकर लिखी गई। रामानुज ने ब्रह्मसूत्र पर टीकाएँ लिखी तथा पार्थसारथी ने काव्य मीमांसा पर ग्रंथ लिखे। जैनों ने भी संस्कृति विकास में योगदान दिया। हेमचंद सूरी उनमें प्रमुख थे। प्रसिद्ध फारसी कवि जामी द्वारा लिखित यूसुफ और जुलेखा की प्रेम कहानी का फारसी से संस्कृत में अनुवाद किया गया। फारसी साहित्य के अंतर्गत इस काल में तुर्की सुल्तान फारसी साहित्य में रुचि रखते थे, जबकि मुसलमानों का अधिकांश साहित्य अरबी में लिखा गया था, जो पैगंबर की भाषा थी। फारसी विकास के लिए लाहौर पहला केंद्र था। दिल्ली सुल्तानों ने इस भाषा के विकास के लिए अनेक शिक्षण संस्थाएँ खोली तथा पुस्तकालय स्थापित किए।
सबसे महत्वपूर्ण राजकीय पुस्तकालय जलालुद्दीन द्वारा स्थापित कराया गया, जिसका अध्यक्ष अमीर खुसरो था। बलबन का पुत्र मोहम्मद तथा अलाउद्दीन ने अपने समय के प्रसिद्ध विद्वान अमीर खुसरो तथा मीर हसन देहलवी को संरक्षण प्रदान किया। मोहम्मद बिन तुगलक के समय में बदरुद्दीन मोहम्मद फारसी का श्रेष्ठ कवि था। अमीर खुसरो को फारसी कवियों में सर्वश्रेष्ठ स्थान प्राप्त है। फिरोज तुगलक ने स्वयं की आत्मकथा लिखी तथा इतिहासकार बन्नी और अफी उसके संरक्षण में थे। लोदी शासक सिकंदर लोदी, बहमनी शासक ताजुद्दीन फिरोज शाह तथा बहमनी वजीर महमूद गवा का नाम भी विद्वानों माना जाता है। आयुर्वेद ग्रंथ का फारसी अनुवाद फरहंग सिकंदरी तथा ज्ञान विद्या का एक श्रेष्ठ ग्रंथ लज्जत सिकंदरी सिकंदर लोदी के शासनकाल में हुआ। फिरोज शाह तुगलक के समय चिकित्सा और संगीत शास्त्र पर संस्कृत की भी पुस्तकों पुस्तकों का फारसी में अनुवाद हुआ। जिया नक्शवी पहला व्यक्ति था जिसने संस्कृत कथाओं की एक श्रृंखला का फारसी में अनुवाद किया था, जो पुस्तक तुतीनामा के नाम से प्रसिद्ध है। इसकी रचना मोहम्मद तुगलक के समय में हुई थी। इस काल के जो प्रमुख जो लेखक रहे, जैसे नूरुद्दीन मोहम्मद ने लुबाब अलबाब लिखी, अमीर खुसरो की रचनाएँ खजान फुतह, तुगलकनामा, तारीख अलाई किरान उस सदा सादेन, मितफा उल फुतह आशिका थी। जिया नक्शवी ने तुतीनामा लिखी, इस इजामी इसामी ने फुतुस सलातीन लिखी, मिनाउस सिराज ने तबकाते नासिरी प्रमुख ग्रंथ है, जियादुन वर्नी का तारीख फिरोज शाही तथा फतवाए जहादारी प्रमुख ग्रंथ है। शम्स सिराज का तारीख फिरोज शाही, याह्या बिन अहमद का तारीख मुबारक शाही, फिरोज तुगलक का फुतुहात ए फिरोज शाही जो उनकी आत्मकथा है, जमाली कम्बू का सियर उन अफरीफन प्रमुख ग्रंथ थे। हिंदी, उर्दू तथा अन्य क्षेत्रीय भाषाओं के अंतर्गत इस काल में 1424 से 1425 में सफरुद्दीन यजवी यजदी द्वारा लिखित जफरनामा में हिंदी शब्द का पहली बार उपयोग प्रयोग किया गया। हिंदी, उर्दू और अन्य प्रादेशिक भाषाओं के साहित्य के निर्माण का आधार इस युग में बना। मलिक मोहम्मद जायसी ने हिंदी में पद्मावत पद्मावत लिखा तथा मसनवी नामक फारसी रूप को काफ़ी बढ़ावा दिया। कवि चंद्रबरदाई का पृथ्वीराज रासो जो हिंदी का प्रथम महाकाव्य कहलाता है, सारंगधर का हमीर काव्य, जगनिक का आल्हाखंड आदि ग्रंथ हिंदी में लिखे गए महान ग्रंथ थे। उर्दू मूलतः तुर्की भाषा का शब्द है जिसके अर्थ शाही शिव शिविर या खेमा। मध्यकाल में उर्दू को हिंदवी कहा जाता था। दक्षिण भारत में मिश्रित भाषा के रूप में जिस उर्दू का विकास हुआ दक्कनी कहा जाता था, इसे कैंप भाषा भी कहा जाता है। अठारहवीं शताब्दी के मध्य तक उर्दू को हिंदवी, हिंदी रेख्ता यानी मिश्रित भाषा अथवा दक्कनी के रूप में पुकारा जाता रहा और आम लोग उर्दू भाषा को हिंदुस्तानी या दक्कन ही पुकारते थे।
तेलुगु का विकास विजयनगर में तथा मराठी का बहमनी और बीजापुर राज्यों में हुआ। बंगाल के नुसरत शाह ने महाभारत और रामायण का बंगाली में अनुवाद करवाया। उसी के संरक्षण में मालधर बसु ने भागवत का बंगला में अनुवाद किया। कृतिवास ने बंगला में रामायण तथा काशीराम दास ने बंगला में महाभारत का अनुवाद किया। कृतिवास के रामायण को बंगाल का बाइबल कहा गया है। इस प्रकार भाषा और साहित्य का सल्तनत काल में अत्यधिक विकास हुआ। धन्यवाद।